नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से ये आरोप लगाया जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल पर हमले की साजिश रची जा रही है। आम आदमी पार्टी की तरफ से आतिशी मार्लेना और Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ तस्वीरें भी शेयर की है और उनके तरफ से ये आरोप है कि केजरीवाल को मारने की कोशिश की जा रही है, उस पर हमले करने की कोशिश की जा रही है और पटेल नगर मेट्रो स्टेशन पे कई पोस्टर्स भी लगाए हैं जिसका जिक्र Sanjay Singh की तरफ से किया गया है। कुछ स्लोगन्स लिखे गए हैं अरविंद केजरीवाल को लेकर और Sanjay Singh ये भी कह रहे हैं कि अगर अरविंद केजरीवाल को कुछ होता है तो उसके जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी ही होंगे। तो वहीं दूसरी तरफ स्वाति मालीवाल के केस में दिल्ली पुलिस जबरदस्त एक्शन मोड में है और खबर ये सामने आ रही है कि बिभव कुमार को मुंबई ले जाया जा सकता है। तो तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. कौन मारना चाहता है? Ankit Goyal जिसका नाम लिया जा रहा है, ये उसकी तस्वीर है, लेकिन क्या वाकई में कोई साजिश रची जा रही है?
देखिए, मेंटल, मेंटली बैंकरप्ट हो गई आम आदमी पार्टी। पर्पस था इनका कि सनसनीखेज, अपने Twitter पे लिख रहे हैं बड़ा खुलासा। अरे भाई, बाथरूम में, ट्रेन के, मेट्रो के प्लेटफॉर्म पे कोई कुछ लिख दे रहा है, लाल किले के किसी पत्थर पे कोई लिख दे रहा है, बहुत सारे लोग लिख के चले जाते हैं I love you type से, और उसको आपने धमकी मान लिया और सब कुछ कर लिया। अच्छा मान लीजिए अगर आपको लग रहा है अभी धमकी है, एफआईआर दर्ज कर दो। एफआईआर दर्ज क्यों कर रहे हो? प्रेस कॉन्फ्रेंस, भाई इतना डर लग रहा है कि अरविंद केजरीवाल को मार दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, एफआईआर दर्ज कराइए। एफआईआर दर्ज करेंगे नहीं आप, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। दरअसल होता क्या है, वो आपने कहानी सुनी होगी, भेड़िया आया, भेड़िया आया, भेड़िया आया, और एक दिन वाकई में जो है, तो ये अफवाह फैलाने वाला गैंग है आम आदमी पार्टी। आज इनकी प्लानिंग ये थी कि कल तो फर्जी वाला वो कि हम बीजेपी के कार्यालय को घेरेंगे, है ना, और बीजेपी दफ्तर के सामने करेंगे क्या धरना प्रदर्शन, कि जेल में डाल दो हम सब लोगों को। धरना प्रदर्शन कहां किया इसने? इसने किया अपने ही दफ्तर के बाहर। ये गेट है और 10 फीट के बाद इसने अपना धरना प्रदर्शन करके वहां से वो, कारण क्या था? कोई धरना प्रदर्शन नहीं करना था, कोई कुछ नहीं करना था, मीडिया में 2 घंटे छाए रहना चाहिए था। आज सवेरे सवेरे अपना दुकान खोल करके बैठ गए ये लोग और कहना चालू कर दिया कि भाई प्रधानमंत्री पीएमओ से जो है धमकी दी जा रही है, जान के ऊपर खतरा है, और लोग जो है वो मीडिया चलाते, खबर बनती, उसके ऊपर जो चलता, लेकिन मीडिया ने आज दिखाना बंद कर दिया।
मीडिया ने आज दिखाया नहीं, तो इनका ये जो है वो फेल हो गया। ये सब धंधेबाजी किस लिए कर रही है लोग, ये समझ लीजिए कि क्यों कर रहे हैं। मेन स्टोरी जो है वो आपने अपने इंट्रोडक्शन में जो सेकंड नंबर का बताया वो आज की मेन स्टोरी है और जिसे मीडिया दिखा नहीं रही।
लेकिन आखिर क्यों बिभव को मुंबई क्यों ले जाया जा रहा है?
यही बहुत बड़ा सवाल है कि देखिए, चोर चोरी से जाएगा, हेरा फेरी से नहीं जाएगा। लोकेशन ट्रेस किया गया विभव का, तो मालूम चला दिल्ली से लखनऊ, लखनऊ से ये अमृतसर, अमृतसर से ये मुंबई गया और मुंबई से फिर ये दिल्ली आया। और जब उसने दिल्ली आकर के अपने फोन को ऑन किया तो लोकेशन चीफ मिनिस्टर साहब का वो जो पापों का शीश महल है, उस पाप महल के अंदर जो है वो विराजमान था। पुलिस आई, पकड़ के लेके चली गई। अब उनसे मांगा जा रहा है कि भाई अपने फोन का पासवर्ड दो, तो उसने कह दिया हमने तो फॉरवर्ड कर दिया है। फॉरवर्ड क्यों किया? तो आईफोन 15 वो हैंग कर रहा था। ऐसा क्या चीज तुमने डाल दिया कि वो आईफोन 15 भी हैंग करने लग गया है? इतना जल्दी इतना खराब तो होता नहीं है। आईफोन वाले को मना कर देना चाहिए कि अब ये आम आदमी पार्टी वाले आईफोन मांगे मत देना, ये गलत प्रचार करवाता है, आईफोन की भी मर्यादा को जो है वो खराब करेगा। ये कहा कि भाई वो हैंग कर रहा था इसलिए हमने फॉर्मेट कर दिया, और आईफोन जो है फेस को रीड करता है और खुल जाता है, उसको भी इसने डिसेबल कर दिया। देखिए, these people are behaving just like a professional criminals, कि किस तरीके से सबूत को मिटाने का काम किया जाता है उसमें पारंगत हो गए ये लोग। अब पता किया गया फॉर्मेट कहां हुआ, मुंबई लेके जाया जा रहा है। पुलिस के सूत्र बता रहे हैं कि ये मुंबई में जाकर के फोन को फॉर्मेट कराया और पुलिस को ये शक है कि मुंबई के अंदर इसने न सिर्फ फोन को फॉर्मेट कराया बल्कि फोन के डाटा को कहीं डंप इसने किया, क्योंकि उसमें इंपॉर्टेंट जानकारियां उसमें, भाई आप देखिए आपके फोन, हम लोगों तो हम लोग तो कुछ नहीं है, हम लोग तो कुछ साधारण लोग हैं। हम लोग हम लोगों का फोन अगर खराब हो जाए, डाटा ये हो जाए, तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा, शुगर बढ़ जाएगा, केजरीवाल की तरह insulin लेना पड़ जाएगा, है कि नहीं? व्याकुल हो जाएंगे हम लोग। लेकिन वो व्याकुल नहीं है।
फोन खत्म हो गया, फोन का सारा डाटा खत्म हो गया, सब कुछ माने सारे डॉक्यूमेंट्स चले गए, सब कुछ चला गया, कॉन्टैक्ट चला गया, किससे किससे हमने बात की वो सब उड़ गया, तो परेशान कोई भी हो जाएगा। आप जो दर्शक देख रहे हैं, आप हम लोग छोटे मोटे लोग हैं, ये तो चीफ मिनिस्टर का दाहिना हाथ है, आंख नाक कान है, उसका सबसे बड़ा राजदार है। उसके फोन का डाटा गायब होने लग जाए तब तो वो तो परेशान हो जाएगा। तो अब पुलिस को यह शक है कि इसने कहीं डाटा को डंप कर दिया या फोन का क्लोन किया, कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट में डाला और ये इंस्ट्रूमेंट जो साथ में लेकर के आ रहा है वो लेकर के फिर ये दिल्ली आ गया। तो उस फोन को कहां फॉर्मेट किया गया, वहां लेके जाया जा रहा है। तो ये आप समझिए कि सारे सिक्योरिटी सिस्टम को जो है फोन का वो पासवर्ड ही नहीं बता रहा है, पासवर्ड बता नहीं रहा है, और पासवर्ड नहीं बता रहा है इसका मतलब है कि जो अंदर का डाटा है वो कभी आप हासिल नहीं कर सकते। और देश में कानून भी एक से एक है ना कि भाई कोई चोर पकड़ा जाए, कोई घोटालेबाज पकड़ा जाए, अगर वो फोन का पासवर्ड नहीं दे तो आप जबरदस्ती उससे फोन का पासवर्ड नहीं ले सकते। तो उसकी फॉरेंसिक जांच होगी, फोन की फॉरेंसिक जांच होगी और फोन के अंदर तमाम राज। एक और इसमें पहलू है कि जो वीडियो शूट किया गया, ये विभव के फोन से ही वीडियो शूट किया गया जो इक्यावन सेकंड का है। पूरे वीडियो की भी तलाश हो रही है।
लेकिन यहाँ तो ये समझ में आ रहा है कि अगर फोन की तलाशी ली जाती है, डेटा निकाला जाता है, तो सिर्फ स्वाति मालीवाल के केस से जुड़े हुए मसले तो सामने नहीं आएंगे, सारे काले राज खुलेंगे।
यही तो कहानी है, इसीलिए तो डर है। फॉर्मेट किस लिए किया? फॉर्मेट इसलिए किया कि फिर तो सारी पोल पट्टी खुल गई होती, सारे लोग जिससे जिससे क्या क्या बातचीत हुई, क्या कौन लोग कैसे क्या, सारा जो काला कच्चा चिट्ठा है Arvind Kejriwal का। क्योंकि जो लोग आम आदमी पार्टी को जानते हैं वो अच्छी तरीके से जानते हैं कि Arvind Kejriwal तक पहुंचने का दरवाजा विभव है। Arvind Kejriwal अपने से कोई बातचीत नहीं करता। देखिए, ये जो शराब घोटाले में भी विभव से भी पूछताछ हो रही है, विभव से भी पूछताछ हुई और ये भी आरोप लगा कि विभव ने भी अपने फोन को जो है डिस्ट्रॉय किया। वो पहले भी ये लोग सब पारंगत हो गए हैं फोन तोड़ने में, डाटा डिलीट करने में, कि भाई फोन तोड़ना पड़ रहा है और फोन फिर भी ईडी और सीबीआई वालों ने पता कर लिया कि मनीष सिसोदिया ने तेरह तेरह चौदह चौदह फोन तोड़ दिए।
फोन तोड़ने में माहिर है।
तो ये जो है आपके खिलाफ जो है वो एक कोर्ट के अंदर एक अलग एविडेंस के रूप में भेजा जाता है। तो अब ये लोग अपग्रेड हो गए, अपग्रेड कर लिया अपना सॉफ्टवेयर को।
लेकिन सीसीटीवी फुटेज हटाने का आरोप है, मतलब उसको डिलीट करने का आरोप है, फोन से डेटा भी डिलीट करने का आरोप है। ऐसे में दिल्ली पुलिस का क्या एक्शन प्लान है जिससे केजरीवाल और बिभव फंसते नजर आ रहे हैं?
देखिए देखिए, मैं बार बार कहता हूं, ये पढ़े लिखे लोग हैं और इतने महान महान वकीलों के साथ उठते बैठते हैं, मनु सिंघवी साहब जैसे लोग। ये लोग तो कानून के ऐसे ऐसे लूप होल्स को बता देंगे कि आप कभी उसको पकड़ ही नहीं सकते। घोटाला हुआ है, सुप्रीम कोर्ट भी कह रही है, हाई कोर्ट भी कह रही है, ईडी कह रही है, सीबीआई कह रही है, सब कह रही है। और केजरीवाल शान से कहता है कि सौ रुपये भी नहीं पकड़ा है, सौ करोड़ का घोटाला हुआ है, पैसा कहाँ है? तो आप देखिए, ये लोग अपग्रेडेड है, ये कोई लालू यादव थोड़ी है कि पकड़ा जाएगा, कि अपने नाम से जमीन लिखवा लेगा, चारा घोटाले में फंस जाएगा। ये सब पढ़े लिखे आईटी रिटर्न लोग हैं, इनको पकड़ना बड़ा मुश्किल है। तो जो मैं कह रहा था कि पहले फोन को डिस्ट्रॉय करते थे, लेकिन ये डिस्ट्रक्शन में भी पकड़ा जाता है कि भाई ये फोन इस्तेमाल हो रहा था, ये फोन इस्तेमाल हो रहा था, तो कोर्ट के अंदर जो है वो एक अलग मुसीबत हो जाती है वकीलों को डिफेंड करने में। तो इन्होंने अपने आप को अपग्रेड कर लिया कि चलो भाई कुछ ऐसे लोगों को तलाश लो जो तुम्हारे फोन को ऐसा फॉर्मेट कर दे कि एप्पल भी वो डाटा आपको प्रोवाइड नहीं कर सके। तो ये इन लोगों की शातिर दिमाग का खेल है। लेकिन दिल्ली पुलिस अपनी कोशिश में लगी हुई है। वो सीआईडी सीरियल आता था कि क्राइम करने वाला कितना भी होशियार क्यों ना हो, लेकिन कुछ ऐसी गलती जरूर कर जाता है जिससे उसकी सारी पोल पट्टी खुल जाती है। तो यही आशा लगाना चाहिए कि भाई इस मामले की जो है सच्चाई सामने आए, लेकिन सैल्यूट करना पड़ेगा केजरीवाल को। ये कट्टर ईमानदार कट्टर ईमानदार कहने वाला व्यक्ति अपने आसपास के लोगों को किस तरीके से पथभ्रष्ट कर दिया, ये अपने आप में एक कमाल है।
जी, धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो केजरीवाल जब जेल के अंदर थे तो भी आम आदमी पार्टी के नेताओं की तरफ से बार-बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये आरोप लगाया जाता था कि केजरीवाल की जान को खतरा है। अब जब केजरीवाल जेल से बाहर आ चुके हैं, रिहा हो चुके हैं, अंतरिम जमानत पर चुनाव प्रचार के लिए हैं, तो भी आम आदमी पार्टी कह रही है कि केजरीवाल की जान को खतरा है। आम आदमी पार्टी की तरफ से Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, आतिशी मार्लेना ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उनका आरोप है कि केजरीवाल पर हमला किया जा सकता है और इसकी पूरी जिम्मेदारी पीएम मोदी की ही होगी। तो वहीं दूसरी तरफ स्वाति मालीवाल के केस में दिल्ली पुलिस जबरदस्त एक्टिव मोड में है, बिभव को मुंबई ले जाने की खबर सामने आ रही है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital tv.